मेरा हाथ पे बटरफ्लाई बैठी हुई है देख सकते हैं तीटली कितना सुन्दर दीख रही है हलो दोस्तों सबसे पहले आप सभी को देश के आजादी के 75 वर्श गाट की देरो सारे सुपकावना है और भारत देश को आजाद करने में जिन सवतरता संग्रामियों ने अपना पूरा जीवन समर्पित कर दिया उन सभी को दिल से सल्यूट है और दोस्तों अभी हम लोग कासा बेल में जा रहे हैं अगर पर प्रोग्राम हो रहा होगा तो वहां देखने के लिए और तब तक आप लोग बने रहो वीडियो में तो दोस्तों अभी हम लोग आये हैं कासा बेल में तूरी जर्ना है यहां पर कि इससे पहले बता रहा था आप लोगों को कि में प्रोग्राम देखेंगे करके तो ठोड़ा लेट हो गए हम लोग और सभी जगह प्रोग्राम मतलब कंप्लीट हो चुका है जंडा पारा चुक दिखाने के कोशिज करता हूँ आप लोगों को मैं और यहां पे जर्ना है जिससे पानी निकल रहा है पाइप लगा दिये हैं तीन पाइप लगा हुआ है जिसमें से पानी निकल रहा है यही तूरी जर्ना है देखने के लिए है ठीक ठाक है जगह कि वर्सात का मौसम है तो पानी मेरे ख्याल से ज्यादा है बाकि वहां का वीव कुछी इस तरह से हमस्त प्रेड़ पौद्धे हैं यह देख सकते हैं काफी सुन्दर द्रिश्ची है और यह मंदीर है सामने में जो दीख रहा है और इसी दारान मेरे हाथ पे बटरफ्लाई बैठी हुई है देख सकते हैं तीटली कितना सुन्दर दीख रही है तीटली कितना सुन्दर दीख रही है और दोस्तों यहां पर एक सीवलिंग है नंदी जी का भी परतीमा है देख सकते हैं काफी सुन्दर है यहां आते होंगे अभी सावन का महीना चल रहा है तो साथ सो मार सबको जल चड़ाने के लिए आज तो संड़े है तो आज बहुत कमी है जो लोग घुमने के लिए हैं वह लोग पस है यहां देख सकते हैं कुछ इस तरह से सीवलिंग में नाग जी है देख सकते हैं चलिए और आगे दिखाता हूँ आप लोगों को मैं और यह हमरा बाइक है इसी से आया है हम लोग और यहां भी है सीवलिंग और सेस्नाक प्रतीमा है लेख सकते हैं बहुत बड़ा है अच्छा लग रहा है कि बहुत बीड़ रहता हो गया है साय तो लेकिन अभी नहीं है और इधर हाई लोग कार वाफिन के लिए पानी नाला है तो वहां पे इस्टाब डेम टाइप का है पानी मस्त गिर रहा है उपर से कि अभी है पर रहा है। सब व्याह है । यह है करदा है झाल झाल और यह है बस इस्टेंड और कासा बेल बस इस्टेंड को यह कुछ इस तरह है और यहां पराफू मिल जाएंगे चटी चटी दुकाने में बैग सबका सूस वगेरा टीशार्ट मिल जाएगा गलास मिल जाएगा और यहागा जाएगा झाल झाल मुग झाल क्याँ अजया झाल लु झाल झाल लुट रड़ झाल कर दो कर दो